नमस्कार तुड़े हिमाचल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आईए शुरू करते हैं हिमाचल से चुड़ी हुई आज की कुछ ताजा फटापट खबरे लेकिन उससे पहले आप हिमाचल के किस जिले से ये चैनल देख रहे हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इमाचल में चुनाव प्रचार का शूर थमा अब डोर टो डोर जाएंगे प्रत्याशी इमाचल में चुनाव प्रचार का शूर थम गया अब प्रचार थमने के बाद मदान के दिन से पहले तक सभी प्रत्याशी बिना किसी शूर शराबे के डोर टो डोर संपर करेंगे इसी के साथ संबंदित विधान सभा शूत्र में मौझूद गयर मदाता स्टार प्रचार को और राजनीतिक हस्तियों का बाहर जाना शूरू हो गया है प्रचार के अंतिम दिन सत्ता रोड भाजपा और मुख्य विपक्षी दल कॉंग्रेस से लेकर निर्दलिये प्रत्याशियों ने चुनाओ प्रचार में पूरी ताकत जोगती प्रियंका बोली प्रदेश पर सत्तर हजार करोड का कर्ज पांच सालों सित्रे सथ हजार सरकारी पत्खाली कॉंग्रेस के रास्चिय मासाची प्रियंका गांधी ने गुर्वार को हिमाचा प्रदेश के सिर्मौर जिले के सतौन में चुनावी चंसभा को संभूधित किया प्रियंका अपने संभूधन के शुभारम पर कहा कि ये माता रेनुका भगवान परशुराम और माता भंगाएनी की धर्ती है इस धर्ती से ये सत्ते के खिलाफ सत्ते की आवाज हमेशा उठी है माता भंगाएणी साम दाम दंड भेट को पराज़त करने वाली देवी हैं माता के आशरवात से यही खासियात पूरे हिमाचल के लोगों में है कर्मचारी चाहन आयोग ने जारी की विभिने परिक्षाओं के दस्तावे सत्यापन की तितिया हिमाचल पुदेश कर्मचारी आयोग ने विभिने परिक्षाओं में उत्तीन हुए अभ्यातियों के दस्तावे सत्यापन प्रक्रिया के लिए तितिया आंग खोशित कर दी 976 फिटर का 24 नवंबर, पोस्ट कोड 97 जूनियर इंजिनियर का 25 नवंबर, पोस्ट कोड 971 लाइनमेन का 25 से 30 नवंबर तक दस्तावे सत्यापन किया जाएगा हमेचा बोले हिमाचल नहीं मानेगा राहुल बाबा की गैरेंटी किंद्रे क्रेमंत्रिय में शाहा ने कहा कि कॉंग्रेस आज दिल्ली और हिमाचल में परिवारवाद वाली मा बेचे की पाठी बन कर रह गए अब वक्त राज और आनी का नहीं लोगतंतर में जनता का है आज राहुल बाबा और कॉंग्रेस की गैरेंटी कोई नहीं मानता तो हिमाचल वाले क्या मानेंगे ये बाते शाहने सिर्म और जिले के पाठ्चा नगर परिशद मैदान और कांगरा जिले की सुलह विधान सभा शित्र के देहन में जन सभाव के दौरान कहीं चरस रखने के दोशी को चार साल के कछोर कारवास की ससा हमाचपते शाय कोड ने किलोग्राम चरस रखने के आरोपी को दोशी ठहराई जाने के निर्ने पर मोहर लगा दी हाला कि इस जुर्म के लिए सुनाई गई ससा को हाय कोड़ ने संशो धित किया खंड़बीट ने 10 वर्ष के कठोर कारवास को 4 वर्ष करते हुए निचली अदालत के निर्ने को संशोधित किया नियाइधीश सबीना और नियाइधीश सुशील को क्रेजा के खंड़बीट ने हर्याना निवासी रविंद्र कुमार की अपील का निपचारा करते हुए जुर्माने की राशी भी एक लाग से 25 जार रुपए की आएकोट से मंडी सदर से आजाद उम्मीद्वार लक्षमेंद्र को नहीं मिली राहत याचिका करता ने भाजपा प्रत्याशी अनिल शर्मा के नामांकन को चुनोती दी थी गुरुवार को सुनवाई के बाद याचिका कड़ाने अदालत से अपनी याचिका वापस ले ली है एक फीड बर्ट में चौदा किलो मीचा पैदल चलकर मद्दान केंदर पहुची पूलिंग पार्ट हिमाज़ोप देश में मद्दान से दू दिन पहले मौसम का मिज़ास बिकड़ गया बुद्वार रात और गुर्वार को लाहॉल इस्पीती जिले के अधिकान शिलाको और चमबा जिले के कबाईली श्यत्र पांगी में भारी बर्फ पारी हुई लाहॉल पांगी के जादतर मद्दान के इंदर बर्फ से लगतक होने के चलते यहां बारा नवंबर को मद्दान करवाना किसी चुनोती से कम नहीं होगा योगी आदतनात बोले देश में कॉंग्रेस होती तो कभी नहीं हटती धारा तीनसो सत्तर देश में अगर अभी भी कॉंग्रेस पाजी की सरकार सत्ता में होती तो आज नाहीं कश्मीर से धारा तीनसो सत्तर हटती और नाहीं आयोध्या में भवेराम मंदिर का निर्मान होत ना ही कॉंग्रेस देश की सीमाओं की रक्षा करने में समर्थ होती। ये बाद उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधितनात ने बलहक एक कंसा मैदान और नाचन के धनोटू में जनसभा को संबोधित करते हुए कहीं। ये मौका उन परिक्षार्थियों के लिए है जो परिक्षा के दोरान या तो खेल प्रतियों गिता में भाग ले रही थे या सेना भट्ती या नेकार्णों से परिक्षा नहीं दे पाई थे। के लिए अलग से घुष्णा पत्र जारी किया है। जिले में 13 नवंबर तक लोगों को नहीं मिलेंगी परिवहन सेवाएं जानिये बचे। जिले में लोगों को वीरवाश से 13 नवंबर तक परिवहन निगम के सिवाएं नहीं मिल पाएंगी। पारा नवंबर को होने वाली मदान प्रक्रिया के लिए पूलिंग पाटीस को लाने और ले जाने के लिए प्रशासन की मांग पर परिवहन निगम से सो बसिस भेजी हैं। प्रदेश के उचाईवाले इलाकों ने बर्फ की सफेद चाधर ओल ले प्रदेश के नौच अंबा लखाले स्पिती शिमला कुलो सिर मौर जिले की उपरी इलाकों में बर्फ बारी हुई। रोदांग अचल चनल में भारी हिम पात हुआ, इसके चलते एक ओट जहां पारा लुढक गया, वहीं परियाचकों के चेहरे खिल गए। की मौनिटरिंग कर सकेंगे। सुन्दर नगर के पुंग में चलते ट्रक में लगी आग लाखों का नुकसान। रास्यों चमार के किस चंडिकर मनाली पर सुन्दर नगर के पुंग में गुरुवार प्रात पांच पजे के करीब सलापड की ओर से मंजी की तरफ जा रहे एक ट्रक में। एक आएक आग लगने से ट्रक वा अंदर लदे समान को आग लगने से लाखों रुपे का नुकसान हुआ। बिलासपुर में दो गुचों में मारपीट, कॉंग्रेस प्रत्याशी, बंबत छाकुर का बेचा घायल किया चकाचा। बिलासपुर में वीरवार देर साइब असिस्टेंट के पास भाजपा और कॉंग्रेस का रिकर्टाओं के भी जड़ब हो गई। भाजपाबा कॉंग्रेस का रिकर्टाओं एक दूसरे पर मारपीट का आरूप लगाया है।